नमस्कर दोस्तों आप सभी का स्वागत आपके अपने योटूब चैनल मानी ओव डिस्टल न्यूज अमडियन पर दोस्तों बात करने वाले हैं वारी रिनेबल टेक्नोलिज लिमेटेड स्टोक के बारे में सोगास कल इवनिंग को दोस्तों लेट नैट को जो कंपनी का फाइ अनौसमेंट कर दी है और दोस्तों जो राइट इविडियन के फाइनल डेट वह कब तक दोस्तों आप लोगों को फ्रोफिट मिलेगा और उसका जो डिविडियन है वह आपके डिमेट अकाउंट में कब तक जमा होगा तो टोटल जो डेटा है वह कंपनी ने दोस्तों ऑफ दोस्तों दो 27 गरोड की सेल नजजर आई है जिसमें दोस्तों 191 कोर्ण का दूस्तों की नेट चोवन करोड का निजर आया है है और कंपनी की दूस्तों एफियस एट में भी 551 पेसे के बड़ा उतरी नजर आई है तो कहीं नहीं काफेचा जो प्रोफिट अंदर नजर आया पर अभी टाम दोस्तों क芬्ठी ने फाइनल जो अनौर्सेमेंट है वो डिडेकर कर दी है तो दोस्तों अभी टाम हम क्लिए रिया है मार्ट Connect को लेकर की कम्पनी का जो डिडेंड को लेकर जो है धु है दो रुप strang घुर door ago жиз आगामी जो वार्षिक आम बेठक जो होने वाली है तो उसके बाद दोस्तों कमपनी की जो डिवडेंट की जो अनौंसमेंट है उसको जो फाइनल है वो डेटा कर दिया जाएगा ओलडे पर दोस्तों कमपनी का जो डिवडेंट है पर अब एक टेम दूस्तों कमपनी ने ये भी किलेरली मैंसिंग कि कम्पनी का ди운데ंट है वो आपके दिमेट अकाउंट में जो बौड मिंट गयाओ लोगों के जो डिमेट अकाउंट में ज्मा कर दिया जाएगा री शेवर हो जाएगा तो यह करना कई कंपणी के दूस्तente सबसी अच्छी जो है जूस बूसूर एक अचछी फ़यल देखने को नजराएं कि कंपणी पहले मेंजन कर दिया है कि company का जो dividend जो profit है वो आप लोगों को आपके demate account में 30 days के अंदर जी हां दोस्तो 30 दिन के भीतर आप लोगों को प्राप्त हो जाएगा तो ये काफी ज़्यादा company ऐसे भी होती है दोस्तों कि announcement तो है वो तो कर देती है पर दोस्तों ये नहीं बता दी कि company का जो dividend है जो payout हो रहा है तो वो आपके demate account में कब तक आएगा और case पर कार आएगा तो दोस्तों ये company ने काफी अच्छा जो है clear mention जो data किया है तो ये अपने आप में काफी इचे पहल देखने को नज़राई है तो मैं आप लोग को दोस्तों कुछ hint दे सकता हूँ hint दोस्तों अगर सबसे फिले कर देखा आज़े तो वरतमान में दोस्तों renewable energy वारी renewable पर कोई खास कर gear out नहीं हो रही इसके सबसे पीचे का जो region है वो देखने को मिल रहा है कि FI के जो investor है तो वो लगातार दोस्तों जो है अपनी holding है उसको काफी तेजी सी जो है invest करते हुए जो नज़रा रहे थी वो वापस अभी टाइम भारते बाजार से निकालते हुए नज़राए है और फिशले दो जो सेसे नज़र आई थे जो गुरवार का और श्कुरौवार का थे दोस्तों इस दो सेसन के एंदर दोस्तों जो है 15.00inal करोड रुपे का दोस्तों जो है FI का lowers देखने को मिला है तो अब 15.00 weekend क्रोड का जो लोस देखने को मिला है FI का तो उसके पीछे का region टोटल जो अपना पैसा है वापस निकालते भी नजर आ रहे है और इसे के चलते भारते बाजर पर वापस बड़ा करेश देखने को नजर आया है तो अब एक टाम दोस्तों जो मामला है 50-50 देखने को मिला कि दोस्तों ये गवर्मेंट रहे भी सकती है और बदली भी सकती है अब एक टाम दोस्तों फलड़ा जो है दोनों तरफ बराबर है तो अब एक टाम दोस्तों जो है holding और confusion दोस्तों अब एक टाम दोनों रखने होंगी क्योंकि अब एक टाम अगर old जो government अगर वही वापस management अगर देखती है और वही पहले वाली government की दुवारा सरकार बनती है दोस्तों already market normal पे आ जाएगा पर दोस्तों अगर नई government अगर आती है नई पार्टी के अगर सरकार बनती है तो दोस्तों वह किस sector में announcement करती है वह देखने वाली काफ़ी जादा बड़ी बात रहेगी और अगर announcement अगर करती है तो कहीना कहीन दोस्तों जो है farming sector में कर सकती है फ अभी टाम काफी जो है investment किया जाएगा जिसके वज़े से दोस्तों renewable sector पर काफी ज़्यदा चीज़ का असर positive नजर आएगा और investment करने का जो मोका है वह हमें बाद में भी मिल सकता है तो अभी टाम renewable sector के जितने भी stock है उनको अभी टाम हम hold रख सकते हैं तो कहीना कहीन हमारे ल जाइज भी है क्योंकि वो लड़े के जो करोडों का जो पैमेंट है वो बीक टाम दोस्तों share market में अटका हुआ है और काफी बड़ा लोस भी है काफी बुक भी यहां पर कर चुके है तो जो dividend की announcement है वो लड़े हो चुकी है दो वारे रिनेवल पर तो अब एक टाम Monday session पर एक करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा मिलते नेक्टमेजिक वीडियों के साथ अपने के लिए जाज दीजिए जैसरी करना थैंक्स रोजिंग दस्वारा